और मैं ये कह रहा हूं कि यार इस वर्ल्ड कप में तो बदला लिया गया है ना, अफगानिस्तान ने
ओके। हाँ।
हाँ लो जी
पाकिस्तान को हराकर बदला लिया है, इंडिया ने न्यूजीलैंड को हराकर बदला लिया है, तो साउथ अफ्रीका आज ऑस्ट्रेलिया को हराकर भी बदला ले सकता है।
करेक्ट। ओ
2007, 1999 बड़े
बिल्कुल
लेकिन आपको वो वाला बदला नहीं, आपको वो बदला नहीं चाहिए कि फाइनल में ऑस्ट्रेलिया आए और उनको फिर हराए, फिर वर्ल्ड कप
बड़े बदले हैं।
वो भी तो जो भी जीतेगा, जो भी जीतेगा हम बढ़िया तरीके से बदला लेने के लिए तैयार हैं।
2003 का बदला आएगा।
लेकिन चलिए अब आपको दिखाते हैं साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुए वनडे मुकाबले के रिकॉर्ड क्या कहते हैं,
ओहो।
हम्म
कौन सी टीम किस पर भारी पड़ी है। South Africa versus Australia one day record आपकी स्क्रीन पर है। मैच खेले हैं 109, साउथ अफ्रीका जीता है 55 और ऑस्ट्रेलिया जीता है 50, यानी कि साउथ अफ्रीका का पलड़ा यहां पर भारी है। चलिए अब आपको वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की टक्कर के नतीजों के बारे में बता देते हैं। सात मैच, तीन मैच साउथ अफ्रीका जीता है, तीन मैच ऑस्ट्रेलिया जीता है, और ये जो सातवां, ये जो एक मैच जो नहीं समझ में आ रहा ना किसी को, वो किसी को समझ में नहीं आया था।
हाँ।
हाँ।
1999 वर्ल्ड कप का वो मैच था जो कि टाई हुआ था। लैंस क्लूजनर बढ़िया फॉर्म में थे, लेकिन एलन डोनाल्ड भागे नहीं थे और वहां पर साउथ अफ्रीका मैच टाई होने के बावजूद भी फाइनल में नहीं पहुंच पाया था।
अच्छी।
अब तक दोनों टीमों के बीच वर्ल्ड कप में सात बार मुकाबले हो चुके हैं, वो हम आपको बता दिया है। लेकिन यहां पर वनडे रिकॉर्ड भी बता देते हैं। भारत में यहां पर चार मैच हुए हैं साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच, चार मैच साउथ अफ्रीका चारों जीता है। ये एक ऐसा रिकॉर्ड है जो साउथ अफ्रीका की हिम्मत को बढ़ाएगा और कंगारुओं की टेंशन बढ़ाएगा, क्योंकि भारत में जब भी ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का मैच हुआ है, सारे के सारे मैच, सारा का सारा मैच यहां पर साउथ अफ्रीका ने जीता है।
ओहो।
तो कपिल भाई से पूछते हैं, कपिल भाई अब हमने रिकॉर्ड्स भी देख लिए दोनों टीमों के, इंडिया में जो पलड़ा है वो साउथ अफ्रीका का भारी है। हमने ये भी देख लिया कि साउथ अफ्रीका की स्ट्रेंथ के हिसाब से अभी तक ये फाइनल जा रहा, ये सेमीफाइनल जा रहा है, क्योंकि साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि क्या साउथ अफ्रीका, क्योंकि इस बार वर्ल्ड कप में बहुत सारी चीजें जो होती थी वो टूटी हैं, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को तोड़ा है, मतलब क्या तोड़ा है,
हाँ। द
आ, उनका
आ, उनका हौसला,
हौसला।
उनका उनका
हौसला तोड़ा है, उम्मीदें
हौसला तोड़ा है,
उनका बोर्ड, उनका कैप्टन, उनका सब कुछ
तोड़ी हैं।
सब कुछ तोड़ दिया, हिम्मतें तोड़ी हैं।
हिम्मत है।
हाँ।
और यहां पर जो, जो जिंक्स था न्यूजीलैंड का वो हम इंडिया ने तोड़ा है। आपको क्या लगता है कि कुछ यहां पर आपको भी टूटता हुआ दिखाई दे रहा है क्या?
देखिए, मैं विदाउट थिंकिंग कैप बता देता हूं, ऑस्ट्रेलिया इस मुकाबले को जीतेगा।
अच्छा जी।
बैटिंग फर्स्ट और बॉलिंग फर्स्ट। ऑस्ट्रेलिया ऐसे मैच छोड़ता नहीं है, वो अपने गेम को आज के दिन एक नौच ऊपर ले जाते हैं।
जी।
तो मिचेल स्टार्क जो अब तक कमाल नहीं कर रहे थे, पैट कमिंस जो कमाल नहीं कर रहे थे, वो मुझे लगता है कि बढ़िया गेंदबाजी ऑस्ट्रेलिया की होने वाली है और वो एक और फाइनल खेलने जा रहे हैं भारत के साथ, तो वो पीली जर्सी वाली टीम की चुनौती के लिए हमको तैयार रहना होगा, लेकिन उसके पहले बढ़िया क्रिकेट उनको खेलना होगा।
जी।
तो बाद में बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के पास आ, मुझे लगता है कि उनका एक्स फैक्टर अगर कोई होगा तो ट्रेविस हेड का बल्ला अगर चल गया तो बहुत घातक होने वाले हैं, क्योंकि वो अच्छे अच्छे टच में दिखाई दे रहे हैं और जब उनका बल्ला चलता है तो फिर वो बहुत बड़ा खेलते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो कपिल भाई, आपकी भविष्यवाणी को हम पहले से जानते हैं। जब ऑस्ट्रेलिया दो मैच हार गया था पहले, तब भी इन्होंने कहा था और बाकी लोग कह रहे थे कि अब हमें नहीं लगता कि ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल तक पहुंच पाएगा। इन्होंने कहा था I will never rule out Australia, ये वहां से वापसी करेंगे और लगातार बेहतरीन वापसी करी है ऑस्ट्रेलिया ने।
हाँ।
सात मैच लगातार जीत चुके हैं और अब क्या वो ये आठवां मैच भी जीतेंगे? क्या ये सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका का सफर ऑस्ट्रेलिया खत्म करेगी? थोड़ी देर में मैच शुरू होने वाला है, हम सबको पता चल जाएगा कि मैच में क्या होगा। लेकिन मैच के बाद द क्रिकेट शो पर बढ़िया एनालिसिस लेकर हम लोग यहां पर आएंगे। अभी के लिए इस शो में इतना ही। मेरा नाम है चैन रस्तोगी
मैं हूं अभिषेक मनचंदा।
मेरा नाम है प्रशांत कपूर।
और आप देख रहे हैं Zee News.
Zee News.
Zee News.